Bihar सरकार अब टीईटी की परीक्षा नहीं लेगी। ऐसे में आप सोच रहे होंगे कि अब शिक्षकों की नियुक्ति कैसे होगी। तो आपको बता दें कि शिक्षक पात्रता परीक्षा अब Bihar सरकार नहीं लेने जा रही है। सरकार ने इस पर रोक लगा दिया है। शिक्षा विभाग ने खुद आधिकारिक पत्र के माध्यम से Bihar विद्यालय परीक्षा समिति को अपने फैसले से अवगत कराया है। केंद्र सरकार की ओर से हर साल केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सीटीईटी आयोजित होती है। ऐसी स्थिति में राज्य सरकार की ओर से शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट अलग से कराने की जरूरत महसूस नहीं हो रही है। यह प्राथमिक शिक्षक निदेशक रवि प्रकाश ने Bihar विद्यालय परीक्षा समिति पटना के सचिव को लिखे पत्र में कहा है। उनका ट्विटर पर एक पत्र वायरल हो रहा है और जिसमें ये लिखा गया है कि अब टेट की परीक्षा Bihar सरकार नहीं कराएगी। इस पत्र के बाद यह साफ हो गया है कि Bihar सरकार शिक्षक पात्रता परीक्षा अब नहीं लेगी। इस पत्र के अनुसार Bihar में शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी टेट के आयोजन पर सरकार ने रोक लगा दिया है। शिक्षा विभाग ने खुद आधिकारिक पत्र के द्वारा Bihar विद्यालय परीक्षा समिति को अपने फैसले से अवगत कराया है। आपको बता दें कि Bihar में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेवारी सरकार ने Bihar विद्यालय परीक्षा समिति को दे रखी थी। Bihar में शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित नहीं होने पर शिक्षक बनने के योग्य अभ्यर्थियों ने पटना हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिस पर हाईकोर्ट ने Bihar विद्यालय परीक्षा समिति से स्थिति स्पष्ट करने का आदेश दिया था। इसके बाद Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने शिक्षा विभाग से इस बारे में जानकारी मांगी। शिक्षा विभाग ने Bihar विद्यालय परीक्षा समिति को पत्र लिखकर सरकार के फैसले की जानकारी दी। प्राथमिक शिक्षा निदेशक रवि प्रकाश ने Bihar विद्यालय परीक्षा समिति को लिखे पत्र में कहा कि अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में शिक्षक पात्रता परीक्षा के संबंध में दिनांक 26 अप्रैल को बैठक निर्णय किया गया है। Bihar पंचायत प्रारंभिक विद्यालय प्रारंभिक विद्यालय सेवा नियुक्त में किए गए प्रावधानों के तहत शिक्षक नियुक्ति के लिए निर्धारित अर्हता में केंद्र एवं Bihar सरकार के द्वारा आयोजित शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण प्राप्त होना शामिल है। केंद्र सरकार की ओर से हर साल केंद्रीय शिक्षक पात्रता आयोजित होती है। ऐसे में राज्य सरकार की ओर से शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने की जरूरत महसूस नहीं हो रही है। भविष्य में विभाग की ओर से आवश्यक आधारित शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित किए जाने पर विचार कर निर्णय लिया जा सकता है। भारत सरकार द्वारा नियमित रूप से सीटेट कराया जा रहा है, इसलिए वर्तमान में विभाग की ओर से शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित नहीं कराने का निर्णय लिया गया है। केंद्र की ओर से साल में दो बार सीटेट का आयोजन किया जाएगा। Bihar के ऐसे व्यक्ति जो शिक्षक बनने के योग्य रखते हैं, उन्हें केंद्र सरकार द्वारा आयोजित सीटेट परीक्षा पास करनी होगी। सीटेट की परीक्षा टेट से टफ होती है। टीटी शिक्षक संघ के अध्यक्ष अमित विक्रम ने कहा कि Bihar सरकार अपने दायित्व से नहीं भाग सकती। शिक्षा का अधिकार के तहत हर राज्य सरकार का संवैधानिक जवाबदेही है। सभी राज्य अपने यहाँ टेट लेती है। केंद्र सरकार की ओर से ली जाने वाली सीटेट में Bihar की स्थानीय भाषाओं को तरजीह नहीं दी जाती है। ऐसे में टेट में स्थानीय भाषाओं का महत्व मिलता है। दूसरी बड़ी बात है कि सीटेट की परीक्षा में सीबीएसई सिलेबस के अनुरूप होता है, जबकि Bihar सरकार अपने विद्यालयों के सिलेबस के अनुसार टेट की परीक्षा लेती है। तो अब ये Bihar सरकार की ओर से निर्णय लिया गया है कि अब टेट की परीक्षा आयोजित नहीं की जाएगी। अब देखना होगा कि आगे इस पर क्या कुछ होता है। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।